Hello everyone and welcome back to my channel Northern Couple Southern Life. And by title आप देखकर आप समझ ही गए होंगे कि आज मैं clean and cook with me आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। तो ये देखिए शुरुआत हो गई है मेरे घर के बाहर से। आज बाहर से ही सोसाइटी में ही cleaning स्टार्ट हो गई है। इस तरह से cleaning होती है क्योंकि बाहर बहुत बहुत बड़े-बड़े पेड़ लगे हुए हैं ना, तो पेड़ों की पत्तियाँ झड़ जाती हैं। तो इस तरह से यहाँ पर दो तीन दिन में गाड़ी आती है, मतलब एक सफाई करने वाले आते हैं। और अब मैं आ, घर की जो है सफाई शुरू करूँगी और वीडियो के एंड में आपको मेरे आ, एक यमी सा बहुत ही अच्छी वाली मैं एक रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, बहुत यमी सा टेस्टी फूड बनाने वाली हूँ, तो उसे भी ज़रूर देखिए। तो शुरुआत हो गई है, मैंने घर की cleaning, घर की ऑर्गेनाइजिंग से स्टार्ट कर रही हूँ, घर को ऑर्गेनाइज़ करना। तो ये देखिए घर मैं morning में क्या करती हूँ, जब हस्बैंड चले जाते हैं तो ब्रेकफास्ट टेबल पर जो भी चीज़ें रहती है वो सब आ, मैं अरेंज करती हूँ। बाकी की चीज़ें जो आ, धोने लायक होती है वो मैं किचन में ट्रांसफ़र कर देती हूँ। और डाइनिंग टेबल जो है CLEAN मुझे बहुत ही अच्छा लगता है, वहाँ पर मैं फ्रूट्स वगैरह रख लेती हूँ अपने। तो इसी तरह से मेरी cleaning होती रहती है कि सुबह सुबह से। और ये वाला जो राउंड टेबल आप देख रहे हैं ये हस्बैंड का वर्किंग प्लेस है छोटा सा एक, तो इसमें मैं कभी-कभी ना ब्रेकफास्ट भी कर लेती हूँ और उनका ही सामान रखा रहता है यहाँ पर। वो सामने एक छोटा सा फ़ैन है ना, उसका रिमोट था तो मैंने उसमें लगा दिया है और चेयर वगैरह मैं एडजस्ट कर दूँगी। और सुबह सुबह जो है ना हस्बैंड यहाँ क्या करते हैं, शूज़ पहनते हैं डाइनिंग टेबल का चेयर लेके और वहीं पर चेयर छोड़कर चले जाते हैं। तो सबसे पहले मुझे वो चेयर हटाना पड़ता है। और आज तो कॉफ़ी का मग भी वहीं छोड़ कर गए थे, तो आज सुबह मैंने सबसे पहले वही हटाया है। और फिर मैं यहाँ पर बेडरूम में आ गई हूँ चीज़ें ऑर्गेनाइज़ करने के लिए। तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा चार्जर्स होते हैं हमारे रूम में, पता नहीं किस किस वैक्यूम क्लीनर के चार्जर, मोबाइल के चार्जर्स और बहुत सारी चीज़ों के चार्जर्स रहते हैं। सो वो पूरे घर में मतलब कहीं ना कहीं चार्जर लगे रहते हैं, तो मैं उसे चार्ज होने के बाद नाइट में मैं सुबह वो सब एडजस्ट करती रहती हूँ। और फिर जो भी चीज़ें हैं, पानी का बॉटल वगैरह नाइट में जो हम पीते हैं वो सब चीज़ें मैं रखती हूँ। और अब आ गई है बेड टाइडी अप करने की बारी, तो बेड को मैं अच्छे से टाइडी अप कर लूँगी क्योंकि वो उसके बाद मुझे बाकी के और भी चीज़ें CLEAN करनी है बहुत अच्छे से। आज मैं deep CLEANING करने वाली हूँ। वीक में दो बार ही करती हूँ। अभी हम नए नए यहाँ शिफ्ट हुए हैं तो अभी बहुत कई बार ज़्यादा बार हम लोगों ने बहुत cleaning नहीं की हैगी, तो अभी दो तीन बार ही मैंने की होगी। और पहले तो हस्बैंड भी थे क्योंकि वो ऑफिस नहीं जा रहे थे तो वो हेल्प कर देते थे, बट अभी मैं अकेली हूँ तो खुद ही कर रही हूँ। तो मैं यहाँ पर ये जो सामने आप टेलीविज़न देख रहे हैं ये जो टेलीविज़न है ये हमारा नहीं है, मतलब अभी हमारा है लेकिन हमें किसी ने दिया था, जो हमारे फ्रेंड हैं जाने से पहले। और ये डाइनिंग टेबल वगैरह भी वही देकर गए थे। तो अभी टेलीविज़न का ज़्यादा मतलब हम लोगों ने स्टार्ट नहीं किया है उसको देखना, वो रखा ही हुआ है। बाकी मैं क्या करती हूँ, लाइज़ॉल से बाकी की चीज़ें जो है डाइनिंग टेबल, ड्रेसिंग टेबल, ये सब बहुत अच्छे से स्प्रे करके और फिर साफ़ कर लेती हूँ। इस तरह से साफ़ करने से ना वो बहुत ही अच्छे से एकदम पहले जैसे नए जैसे लगने लग जाते हैं। और ये बेडरूम में तो बिल्कुल भी कहना चाहिए गंदगी मतलब डस्ट होता ही नहीं है, क्योंकि बेडरूम में यहाँ एकदम बंद रहता है बेडरूम का जो विंडो का ग्लास भी है। तो यहाँ पर मुझे बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं लगती है, थोड़ी-थोड़ी मैं कुछ दो तीन दिन में या चार दिन में एक बार लाइज़ॉल से कर देती हूँ तो हो जाता है। मुझे डेली डेली इसकी cleaning की ज़रूरत नहीं रहती है। और अब मैं यहाँ पर आ गई हूँ अपने ये ये जो <laughs> वॉश बेसिन हमारा, ये जो फेस वॉश का एरिया है ना, सबसे ज़्यादा मुझे पसंद है ये। मेरा मतलब घर का सबसे ज़्यादा बेस्ट प्लेस है। आप लोग सरप्राइज़ होंगे, ये मुझे बिल्कुल होटल वाला फील देता है, क्योंकि मैं यहाँ जब से CALIFORNIA में आई हूँ, यहाँ पर मैंने तो यहाँ के होटल्स मैंने देखे हैं, बिल्कुल बड़े-बड़े कांच के इसी तरह से होते हैं। तो मुझे बहुत बहुत अच्छा लगता है इस एरिया को CLEAN करना। और मेरे पास ना ये डिसइनफेक्टिंग वाइप्स हैं, जो कि हमारे टॉयलेट के एरिया को CLEAN करने, जैसे ये हमारा बाथिंग टब है और बाथरूम की टाइल्स वगैरह है और ये सिंक का एरिया है, तो ये सब CLEAN करने के काम में आता है। और ये बैक्टीरिया फ्री कर देते हैं, मतलब बहुत अच्छे से बैक्टीरिया को भी किल कर देते हैं। तो मैं इसका यूज़ करती हूँ और इससे ना टैप वगैरह भी बहुत अच्छे से CLEAN हो जाता है। हम किचन के काउंटर टॉप वगैरह भी अच्छे से CLEAN कर सकते हैं, तो इसका यूज़ मैं करती हूँ। मतलब हफ्ते में दो बार मैं इस तरह से अच्छी सी deep CLEANING कर लेती हूँ, नीचे बढ़िया अच्छे से कोने-कोने की सफाई कर लेती हूँ इस वाइप से। तो ये जो है ना हमारे ये किचन और ये बाथरूम के ये जो एरिया रहते हैं इनको चमका देता है मस्त। और अब बारी आ गई है, क्योंकि अब मैंने सारी जो है cleaning उस तरह से कर ली है, डस्टिंग वगैरह और ऑर्गेनाइज़ कर लिया है। तो अब लास्ट में मैं करूँगी वैक्यूम cleaning सबसे लास्ट में। और यहाँ पर मैंने लिविंग एरिया से स्टार्ट किया है।
मैंने कारपेट को, जो सोफ़े के पास कारपेट है उसको हटाकर वहाँ पर अच्छे से वैक्यूम कर दिया है और अब मैं इसको अपना जो कारपेट है इसको बिछा लूँगी। और अब मैं जो डाइनिंग एरिया है वहाँ पर अच्छे से वैक्यूम करूँगी क्योंकि क्या होता है ना कभी कभार छोटे मोटे फूड के जो आइटम्स हैं अगर वो गिर जाते हैं ना तो यहाँ के घरों में एक प्रॉब्लम ये है कि कॉकरोचेस बहुत है। हम कितना भी अपने घरों को CLEAN करके रखें बट वो छोटे छोटे कॉकरोचेस आ जाते हैं। तो मैं क्या करती हूँ इस तरह से cleaning करने के बाद कुछ दिनों में ना एक छोटे छोटे टैबलेट्स आते हैं जो स्पेशली रहते हैं जो कॉकरोच किलिंग के लिए होते हैं। तो मैं किचन में उनकी ना गोलियाँ डाल देती हूँ। वैक्यूम cleaning इसी इसी तरह से हमें करते रहना चाहिए तो घर जो है ना साफ़ रहता है हमारा और अच्छा लगता है रहने में भी साफ़ सुथरे घर में। और अब ये देखिए, अब मैं, मेरा वैक्यूम cleaning हो गई पूरे घर में। मैंने सारी जगह कर ली है, लिविंग एरिया से बेडरूम से लेकर और जो हमारा वॉश बेसिन का एरिया था वहाँ तक कर लिया है। और अब मैं जो मेरे बर्तन हैं वो आ, मैंने जो रात के बर्तन थे वो अरेंज करके अब मैं सुबह morning के जो ब्रेकफास्ट के बर्तन हैं वो मैं यहाँ पर वॉश कर लूँगी बहुत अच्छे से। तो डेली ऐसा ही होता है कि मतलब सुबह जब अगर lunch बनाना रहता है तो lunch बनाने के बाद हस्बैंड का lunch पैक करती हूँ, उसके बाद जो खाना रहता है उसको छोटे बर्तनों में ट्रांसफ़र करती हूँ तो वो बर्तन भी खाली हो जाते हैं और जो ब्रेकफास्ट के बर्तन रहते हैं तो मैं नहाने से पहले इसी तरह से वॉश वगैरह कर लेती हूँ उन सबको। और और रात के बर्तन जो रहते हैं ना वो मैं आ, वो सुबह ही अरेंज करती हूँ क्योंकि वो सूख जाते हैं अच्छे से और हस्बैंड के जा जाने के बाद अरेंज करती हूँ ताकि आवाज़ वगैरह ना आए, वो डिस्टर्बेंस अच्छा नहीं लगता ना। और फिर मैं यहाँ पर मेरे बर्तन CLEAN हो गए तो मैं यहाँ पर गैस को अच्छे से CLEAN कर लूँगी वही वाइप से और काउंटर टॉप भी बहुत अच्छे से CLEAN कर लूँगी। और इसको CLEAN होने के बाद ना ये नीचे जो किचन का फ्लोर है ना ये वुडन फ्लोर है, मतलब सिर्फ किचन का ही एरिया जो है ना उतना, और जो हमारा बाथरूम का टॉयलेट का एरिया है उतना ही छोड़ के कारपेट नहीं है। तो वहाँ पर मैं क्या करती हूँ, जो लाइजॉल स्प्रे है मैं इसको स्प्रे करती हूँ और फिर एक वाइप से लेकर उसको बहुत अच्छे से पोंछ देती हूँ क्योंकि हम यहाँ गीला पोछा तो नहीं लगा सकते ना, तो हमें इसी तरह से पोंछ लेना चाहिए। और किचन के एरिया में बहुत अच्छे से वो जहाँ मेरी डस्टबिन रखी है वहाँ पर मैंने वो कॉकरोच किलिंग वाली गोलियाँ डाल कर रखी है, तो मैं इसी तरह से पहले अच्छे से साफ़ कर लेती हूँ।
सारे जो काम है वो हो चुके हैं और आप मेरा किचन भी देख सकते हैं पीछे कितनी अच्छी तरह से CLEAN हो गया, एकदम चमक रहा है।
घर की सारी साफ़ सफाई हो चुकी है। तो जिस दिन deep cleaning होती है ना, उस दिन टाइम लग ही जाता है और अभी साढ़े दस होने वाला है। वैसे मैं डेली दस बजे तक सारे काम से फ्री हो जाती हूँ। आज हाफ एन आवर थोड़ा एक्स्ट्रा हो गया बिकॉज़ तो हमें थोड़े बहुत अच्छे से मैंने कोने कोने की सफाई की है और बस यही रहा। अब मैं जाऊंगी, नहाऊंगी
और अपने लिए कुछ यमी सा बनाऊंगी। तो अब मैं नहा कर आ गई हूँ।
तो lunch में मैं आज बना रही हूँ बिरयानी। तो मैं कुकर में बनाने वाली हूँ ताकि वो जल्दी से बन जाए। और मैंने थोड़ी बहुत तैयारी करके रखी है, सिर्फ वेजिटेबल कटिंग करनी है, तो सबसे पहले वो करते हैं। फ्रोज़न पीस है, ये कॉर्न है, ये जिंजर गार्लिक और चिली, और ये है गाजर, आलू और बीन्स। इसके अलावा मैंने यहाँ प्याज ली है, बे लीफ और छोटी सी सिनेमन स्टिक, एक बड़ी काली इलायची और दो लौंग। तो चलिए।
सो, मैंने यहाँ पर कुकर चढ़ा दिया, उसमें मैं वेजिटेबल ऑयल डालूँगी और थोड़ा सा घी डालूँगी। तो मैं यहाँ पर ज़ीरे डाल दूँगी और बाकी के खड़े मसाले जो मैंने लिए हैं, तेज़ पत्ता है और बड़ी काली इलायची है और जो सिनेमन स्टिक है और लौंग है वो वो भी मैं डाल दूँगी। और मैं थोड़ा ज़्यादा बिरयानी बना रही हूँ ताकि शाम को मेरे हस्बैंड आएँ तो वो भी खाएँ। और यहाँ प्याज डालने के बाद मैंने ये देखिए जिंजर गार्लिक और मिर्ची भी डाल दी थी। और यहाँ पर अब मैं जो फ्रोज़न मटर है और फ्रोज़न कॉर्न है, मैंने उनको थोड़ा सा माइक्रोवेव कर लिया था तो वो नरम हो गए थे। उसके बाद मैंने जो वेजीज़ हैं, कैरेट, बीन्स, आलू, वो सब मैंने डाल दिए हैं और सबको मैं बहुत अच्छे से चला लूँगी। इसके बाद नमक, हल्दी और मिर्ची डालूँगी मैं, और ज़्यादा कुछ मसाले डालूँगी नहीं और सिर्फ नमक डालूँगी, हल्दी, मिर्ची और नमक। इसके बाद इन सबको, और यहाँ पर ये देखिए मैंने शाह का मेरे पास बिरयानी मसाला है तो वो मैं डाल दूँगी, बस वो मसाला ही बहुत काफ़ी रहता है। और इन सबको मैं बहुत अच्छे से मिक्स कर दूँगी। मैं यहाँ पर चावल डाल दूँगी और ये जो चावल है ये बिरयानी वाले नहीं है, वो जो नॉर्मल सोना मसूरी के चावल आते हैं वही मैंने लिए हैं, जो घर में मैं डेली बनाती हूँ। और इन सबको भी चावल के साथ सारी वेजीज़ और मसाले को अच्छे से मिक्स करके और इसमें मैं, मैं पानी डाल दूँगी। और इसके बाद सबसे लास्ट में मैं डालूँगी यहाँ पुदीने के पत्ते और घर का जो कर्ड है, घर का बना हुआ कर्ड वो डाल दूँगी और सबको अच्छे से मिक्स कर दूँगी। बस अब मैं कुकर लगा दूँगी और।
तो ये रही बिरयानी और ये रहा सलाद। तो अब मैं शुरू करती हूँ और ये रहा पानी। तो बिरयानी, सलाद और पानी। तो फ्रेंड्स मैं तो चली अपनी बिरयानी खाने और व्लॉग को भी यहीं एंड करूँगी। तो मैं मिलूँगी आपसे नेक्स्ट व्लॉग में बहुत ही जल्द। तो till then bye bye, take care. But हाँ, मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दीजिएगा।